हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां अलग-अलग करोडों जीव रहते हैं और इन में से कुछ जीव हमने आज तक देखे भी नहीं है ऐसा ही एक जीव ब्लू वेल भी है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं अब तक पृत्वी पर जितने भी जानवर पाए गए है इन में से सबसे विसाल काई जानवर डाइनसौर नहीं है बलकि ब्लू वेल है ऐसा क्या कारण है जिसकी वज़े से इसका आकार इतना विसाल हो गया है क्या इसके पीछे कोई वेगनानिक कारण है आईए ये सब जानते है और इसको और अच्छे से जनने की कोशिश करते कहते हैं के जिस तरह जंगल का राजा सेर होता है बिल्कुल वैसे ही समुद्र किरानी ब्लू फेल है अपने विसाल आकार से सब को हैरत में डालने वाली ब्लू वेल बेहती सांस वभाव की होती है जिसकी वज़े से वह सब की नजर में सम्मान पाती है लेकिन इस विशालकाई जानवर की बहुत सी ऐसी बाते हैं जिसको जानकर आप सब के मुँँ खुले के खुले रह जाएंगी या फिर आपके पैरत्वला की जमीन खिसक जाएगी क्या आपको पता है कि एक ब्लू वेल की जीव एक अकेले हाथी के साइज की होती है हम इस बात से अंदाजा लगा सकते है कि इसकी पूरे शरीर की साइज कितनी होगी एक ब्लू वेल 30 मिटर लंबी और 180 टन तक बढ़ती है इस तरह से ब्लू वेल अब तक मिलने वाले डाइनोसौर के सबसे बड़े कंकाल यानि की 27 मिटर से भी बड़ी होती है बीशवी सदी की सुरुवात में ब्लू वेल पृत्वी के लगबग सभी महासागरों में प्रचूर मात्र में थी लगातार सिकार होने के कारण इसकी आबादी महज 5 से 10 हजार तक ही रह गई है आपको जानकर हैरानी होंगी कि ब्लू वेल समेथ सभी वेले पानी में सांस नहीं ले सकती इनके सिर पर एक छेद होता है और जब यह पानी से बाहर निकलती है या फिर गोता लगाती है तो उसी छेद के माध्यम से वह सांस लेती है ब्लू वेल बहुती प्राजीन जीव है जिसकी उत्पती पांच करोड साल पहले हुई थी ब्लू वेल की गर्दन बहुती लचीली होती है जो तेरते समय गोल घूम सकती है ब्लू वेल की पूँच के अंत में दो सिरे उसे तेरने में मदद करती है एक औसत ब्लू वेल का जीवन 70-90 साल का होता है ब्लू वेल अपनी सांस ओ 35 मिनिट से लेकर 2 खंटे तक रोक सकती है ब्लू वेल अपने दूसरे साथियों से संपर्क करने के लिए एक खास प्रकार की आवाज निकालती है जो बहुती मदूर होती है और उन्हें कई मिल दूर तक सुना जा सकता है ब्लू वेल के दिल का वज़द 600 किलो ग्राम तक होता है और वह एक मिनिट में सिर्फ 9 बार ही तड़कता है ब्लू वेल 90 दिन तक बिना सोय रह सकती है सोते समय भी उसका आधा दिमाग जागता है जबकि आधा सोया हुआ रहता है ब्लू वेल का बोजन अन्य छोटी मचलिया होती है और यह एक दिन में 4-6 टन तक का बोजन कर सकती है बोजन की ज्यादातर उर्जा वह सुरक्षित रखती है जिसकी वज़े से वह 200 दिनों तक बिना खाये भी रह सकती है ब्लू वेल की खोपड़ी की लंबाई 5.8 मीटर तक नापी गई है फिर भी इसकी दिमाग का वजन महल 7 किलोग्राम तक होता है ब्लू वेल अन्य मचलियों की तरह अंडे नहीं देती बलकि यह सीधे बच्चे पैदा करती है निली वेल एक बार में सिर्फ एक ही बच्चा दे सकती है यह ब्लू वेल जब बच्चे को जन्म देती है तो उसकी लंबाई 8 मीटर तक होती है और वजन 4 टन यानि की 4000 किलोग्राम तक होता है यह बच्चे रोजाना अपनी मा का 200 से 300 लिटर दूद पीते है ब्लू वेल अपने फेपड़ों में एक बार में 5000 लिटर से ज्यादा हवा एकत्रीत कर सकती है ब्लू वेल 46 किलोमेटर प्रती घंटे के रफतार से पानी में दोड सकती है ब्लू वेल का सिकार मुख्य तोर पर उसके मांस के लिए होता था जो की बहुत महंगा और स्वादिश होता है परन्तु अब ब्लू वेल के सिकार पर प्रतीबंद लगा दिया गया है जिससे भविश्य में इसकी जंजंक्या में सुधारा हो सके दोस्तो आखिर तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद और अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो कॉमेंट करके जरूर बताईए और इस वीडियो को अपने सभी सोचल प्लेटफॉर्म पे शेयर जरूर करेजिए